नमस्कार, स्वागत है आपका एस जी न्यूज में। देखिए, इस वक्त बड़ी खबर लेकर मैं आ चुका हूं। खेसारी लाल यादव ट्रेंडिंग स्टार जो है, उन पर छपरा पुलिस के तरफ से गैर जमानत वारंट जारी कर दिया गया है। ट्रेंडिंग स्टार खेसारी लाल यादव कभी भी जेल जा सकते हैं, छपरा पुलिस उन्हें कभी भी गिरफ्तार कर सकती है। अब खेसारी लाल की बढ़ गई है मुश्किल, क्योंकि छपरा कोर्ट के तरफ से बहुत बड़ा एक्शन लिया गया है। खेसारी लाल के ऊपर नॉन अवेलेबल वारंट निकाल दिया गया है छपरा कोर्ट के तरफ से। तो ये बड़ी खबर मैं बता रहा हूँ, ट्रेंडिंग स्टार भोजपुरी जगत के खेसारी लाल यादव, जिनका घर छपरा है, उन पर छपरा कोर्ट के तरफ से बहुत बड़ा एक्शन लिया गया है और उन पर गैर जमानत वारंट जारी कर दिया गया है। आइए हम पूरा मामला आपको विस्तार से बताएंगे, आखिर खेसारी लाल यादव कैसे हो सकते हैं गिरफ्तार, खेसारी लाल यादव क्यों हो सकते हैं गिरफ्तार और खेसारी लाल यादव कब जाएंगे जेल और कैसे जाएंगे जेल, ये सारा सवाल आपके मन में चल रहा होगा। तो आइए हम इस सारे सवाल का जवाब इस पूरे वीडियो में देने का प्रयास करेंगे और वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। तो आइए हम बात करेंगे खेसारी लाल यादव, जिनकी पत्नी का नाम चंदा देवी है, उनके नाम पे एक ज़मीन खरीदा गया था, एक ज़मीन का सौदा हुआ था, जिस ज़मीन का रेट जो है 22 लाख रुपए था। 22 लाख में ज़मीन चंदा देवी के नाम पे खरीदा गया था। उसके बाद खेसारी लाल यादव अपनी पत्नी के नाम पर ज़मीन लेते हैं, जिसमें कि 22 लाख रुपए का सौदा होने के बाद कुछ पैसे जो है नगद दिए गए, बाकी 18 लाख का चेक जो है उन्हीं के गांव के रहने वाले मृत्युंजय नाथ पांडे को जो है 18 लाख का चेक खेसारी लाल यादव ने दिया था। अपने पत्नी के नाम पर ज़मीन खरीदने के बदला 18 लाख का चेक मृत्युंजय नाथ पांडे को दिया था खेसारी लाल यादव ने। इसके बाद वो मामला जो है कोर्ट में जाता है। मृत्युंजय नाथ पांडे जो है पैसा नहीं मिलने, समय पर नहीं मिलने के कारण कोर्ट में जाते हैं और कोर्ट में मामला जो है वो दर्ज किया जाता है और दर्ज करने के बाद खेसारी लाल पे एक मामला दर्ज हो जाता है। उसके बाद जब खेसारी लाल यादव कोर्ट में मौजूद होते हैं, बेल लेते हैं, उसके बाद भी जो है मामला कोर्ट के तरफ से ये कहा जाता है कि पैसा जो है उनको रिटर्न किया जाए, क्योंकि उसके बदला उन्होंने ज़मीन दे चुका था, ज़मीन जो है उनके नाम पर रजिस्ट्री हो चुका था उनके पत्नी चंदा देवी के नाम पे। लेकिन उसके बाद भी खेसारी लाल यादव आते हैं, जमानत लेकर चले जाते हैं और पैसा जो है उसके बाद भी मृत्युंजय नाथ पांडे को नहीं दिया जाता है। उसके बाद मामला कोर्ट में और बढ़ता जाता है, बढ़ता जाते के, के कारण जो है आज बहुत बड़ा एक्शन छपरा कोर्ट के तरफ से लिया गया, उन पर गैर जमानत वारंट जारी करके। इससे पहले भी जो है 18 लाख रुपए चेक बाउंस होने का जो मामला दर्ज हुआ था, उसके बाद 16 अगस्त 2019 को खेसारी लाल यादव कोर्ट में हाजिर होते हैं और अपना जमानत लेते हैं। जमानत लेने के बाद खेसारी लाल यादव निश्चिंत हो जाते हैं। उसके बाद मृत्युंजय नाथ पांडे जो है एक मामला दर्ज कराते हैं, जिसमें धारा दर द, धारा लगाया जाता है पुलिस प्रशासन के द्वारा, कोर्ट के द्वारा 406 और 138 एक्ट के तहत उन पे मामला दर्ज होता है और मामला दर्ज होने के बाद खेसारी लाल पे एक्शन लिया जाता है। और खेसारी लाल यादव क्योंकि इतने दिनों से पैसा नहीं जमा किए थे, उनका चेक बाउंस हो चुका था, जिसके कारण खेसारी पर अब बहुत बड़ा एक्शन लेते हुए छपरा कोर्ट ने 21 जनवरी को जब जमा जमानत लिए थे खेसारी लाल यादव, 21 जनवरी 2022 को कोर्ट में हाजिर होकर खेसारी लाल यादव ने जमानत लिया था। जमानत लेने के बाद अभी भी जो है कोर्ट परिसर में वो हाजिर नहीं हो रहे थे। लगातार कोर्ट के तरफ से ये नोटिस भेजा जा रहा था छपरा कोर्ट के तरफ से कि हाँ आप हाजिर हो जाएं, नहीं तो आप पे वारंट आ जाएगा या इस मामले को समझ ले। लेकिन खेसारी लाल यादव जो कि भोजपुरी जगत के ट्रेंडिंग स्टार है, वो छपरा कोर्ट में हाजिर नहीं हो रहे थे, जिसके बाद कोर्ट के तरफ से ये नोटिस जारी किया गया है कि अब खेसारी लाल यादव को छपरा पुलिस कभी भी गिरफ्तार कर सकती है, तो खेसारी लाल यादव कभी भी जेल जा सकते हैं। मामला जैसा कि आप लोग समझ चुके होंगे, मामला जो है पूरा ज़मीन का है, ज़मीन से जुड़ा है और ज़मीन को लेकर उनकी पत्नी के नाम पे ज़मीन खरीदा गया था, जिसका कि रेट 22 लाख रुपए था, जिसमें से 18 लाख का चेक खेसारी लाल यादव ने दिया था मृत्युंजय नाथ पांडे के नाम पर, और मृत्युंजय नाथ पांडे को समय पर पैसा नहीं मिला। उसके बाद केस जो है वो दर्ज हो जाता है। केस दर्ज होने के बाद अब मामला कोर्ट में जाता है और कोर्ट में खेसारी लाल यादव ने जमानत भी लिया था, लेकिन उसके बाद खेसारी लाल यादव कोर्ट परिसर में हाजिर नहीं होते हैं, जिसके बाद कोर्ट के तरफ से बड़ा एक्शन लिया जाता है। बाकी अब क्या कुछ आगे की जानकारी आ रही है वो भी देने का हम प्रयास करेंगे। लगातार इस मुहिम पे एस जी न्यूज़ जो है अपना ध्यान लगाए हुए है। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं इस वीडियो के माध्यम से खेसारी लाल यादव के बा-, बारे में कमेंट में जरूर बताएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय बिहार।